हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हम पिछले वीडियो में राजस्थान की भौतिक विशेषताएं पढ़ रहे थे, जिसमें हमने थार के मरुस्थल पढ़ा था और उसके दो भाग शुष्क मरुस्थल और अर्धशुष्क मरुस्थल में से शुष्क मरुस्थल को पढ़ लिया था। आज हम स्टार्ट करते हैं अर्धशुष्क मरुस्थल, जिसे लघु मरुस्थल और Rajasthan का बांगड़ भी कहा जाता है। अर्धशुष्क मरुस्थलीय भाग में 25 से 50 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है और इसे चार भागों में बांटा गया है। इस अर्धशुष्क मरुस्थल को चार भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला आता है लूनी बेसिन, फिर आता है नागौर की उच्च भूमि, फिर आएगा शेखावटी का अंतःप्रवाही क्षेत्र और फिर आएगा घग्गर प्रदेश। तो लूनी बेसिन सबसे पहले आता है। नदी निर्मित मैदान को क्या कहते हैं? बेसिन कहते हैं। जिस मैदान में नदी का निर्माण होता है, नदी बहती हुई जाती है, उस मैदान को क्या कहते हैं? बेसिन कहते हैं। और लूनी बेसिन क्षेत्र की प्रमुख नदी कौन सी है? लूनी है। जालोर, पाली और बाड़मेर को लूनी बेसिन में शामिल किया गया है। जालोर, पाली, बाड़मेर को लूनी बेसिन में शामिल किया गया है। और इस लूनी बेसिन को क्या कहा जाता है, या फिर जालोर, पाली, बाड़मेर भाग को क्या कहा जाता है? गोडवाड़ प्रदेश भी कहा जाता है। लूनी बेसिन में शामिल जालोर, पाली, बाड़मेर को गोडवाड़ प्रदेश भी कहा जाता है। बाड़मेर में मोकलसर से सिवाना तक छप्पन गोलाकार पहाड़ियां हैं, इसलिए इन्हें छप्पन की पहाड़ियां भी कहते हैं। मोकलसर से सिवाना तक छप्पन है गोलाकार पहाड़ियां। गोलाकार पहाड़ियों की संख्या कितनी है? छप्पन, इसलिए इन्हें छप्पन की पहाड़ियां भी कहा जाता है। जबकि छप्पन का मैदान कौन सी नदी किनारे? माही नदी के किनारे। अब आता है छप्पन की पहाड़ियों में नाकोड़ा पर्वत और हल्देश्वर की पहाड़ी विद्यमान है, स्थित है वहां पर नाकोड़ा पर्वत और हल्देश्वर की पहाड़ी छप्पन की पहाड़ियों में। और हल्देश्वर पहाड़ी पर एक गांव है पीपलूंद। हल्देश्वर पहाड़ी पर एक गांव बसा हुआ है पीपलूंद, जिसे Rajasthan का लघु माउंट आबू कहते हैं, क्योंकि वहां पर भी अच्छी बारिश होती है, इसलिए Rajasthan का लघु माउंट आबू कहलाता है पीपलूंद, जो कि कौन सी पहाड़ी पर बसा हुआ है? हल्देश्वर पहाड़ी पर। जालोर में कौन सी पहाड़ियां हैं? जसवंतपुरा की पहाड़ियां हैं जालोर में, जिसमें कौन सा पर्वत है? सुंडा पर्वत है। जालोर में जसवंतपुरा की पहाड़ियां हैं, जहां से सागी नदी का उद्गम होता है और वहां पर सुंडा पर्वत है। फिर आता है दूसरा भाग नागौर की उच्च भूमि, और इस नागौर की उच्च भूमि की ऊंचाई कितनी है? समुद्र तल से 500 मीटर तक इस नागौर की उच्च भूमि की ऊंचाई है। फिर तीसरा भाग आता है अर्धशुष्क मरुस्थल का, शेखावटी का अंतः प्रभावी क्षेत्र। इसमें कौन कौन से जिले शामिल हैं? सीकर, चूरू, झुंझुनू को शेखावटी के अंतः प्रवाही क्षेत्र में शामिल किया गया है, जिसे क्या कहते हैं? बांगड़ प्रदेश कहते हैं। सीकर, चूरू, झुंझुनू बांगड़ प्रदेश कहलाते हैं।
शेखावटी के इस अंतःप्रवाही क्षेत्र में वर्षा ऋतु में अस्थायी तालाब बनते हैं, जिन्हें सर या सरोवर कहते हैं। शेखावटी के अंतःप्रवाही क्षेत्र बांगड़ प्रदेश में वर्षा ऋतु में जो अस्थायी तालाब बनते हैं उन्हें सर या सरोवर कहते हैं, जबकि शेखावटी में कच्चे या पक्के कुओं को जोहड़ या नाड़ा कहते हैं। कच्चे या पक्के कुओं को शेखावटी क्षेत्र में जोहड़ या नाड़ा कहते हैं। फिर चौथा भाग आता है घग्गर प्रदेश। घग्गर प्रदेश में गंगानगर और हनुमानगढ़ का पिचहत्तर प्रतिशत भाग आता है। गंगानगर और हनुमानगढ़ का पिचहत्तर प्रतिशत भाग घग्गर प्रदेश में आता है और हनुमानगढ़ में घग्गर के मैदान को नाली या पाट का मैदान भी कहा जाता है। हनुमानगढ़ में घग्गर के मैदान को नाली या पाट का मैदान भी कहते हैं। नदियों में अपन पढ़ेंगे, ये घग्गर नदी एकमात्र ऐसी नदी है जिसका उद्गम उत्तर दिशा से होता है। शिवालिक पहाड़ियां हिमाचल प्रदेश से इसका उद्गम होता है घग्गर का नदी का, और ये एकमात्र नदी है Rajasthan की जिसका उद्गम उत्तर दिशा से होता है। और हनुमानगढ़ में घग्गर के मैदान को क्या कहते हैं? नाली या पाट का मैदान कहते हैं। अब इसके बाद आती है मरुस्थलीय शब्दावलियां कौन कौन सी हैं, इसके बारे में भी क्वेश्चन आता रहता है। पहले खड़ीन का आया था। तो पहला है रन या ठाड। रन या ठाड क्या होती है? मरुस्थल में वर्षा जब होती है तो वर्षा ऋतु में बनने वाली अस्थायी खारे पानी की झील या दलदली भूमि को रन या ठाड कहते हैं। मरुस्थल में आप याद रखिएगा शब्दावलियां, मरुस्थल में वर्षा ऋतु में बनने वाली अस्थायी खारे पानी की झील या दलदली भूमि क्या कहलाती है? रन या ठाड कहलाती है। ये अस्थायी खारे पानी की झीलें होती हैं। फिर आता है डांड। डांड क्या होती है? विशिष्ट लवणीय झीलें जो होती हैं उन्हें डांड कहते हैं। विशिष्ट लवणीय झीलों को डांड कहते हैं। फिर इसके बाद आती है पलाया। पलाया क्या होती है? हवा या पवन निर्मित अस्थायी खारे पानी की झीलों को पलाया कहते हैं। यहां पर तो मरुस्थल में वर्षा ऋतु में बनने वाली अस्थायी खारे पानी की झीलें या दलदली भूमि रन या ठाड कहला रही थी, जबकि यहां पर पलाया क्या है? हवा के द्वारा या पवन द्वारा निर्मित अस्थायी खारे पानी की झीलों को पलाया कहते हैं। और विशिष्ट लवणीय झीलों को क्या कहते हैं? डांड कहते हैं। फिर इसके बाद आता है खड़ीन। REET 2015 में क्वेश्चन आया था, आप सबको याद है। जैसलमेर में पंद्रहवीं सदी में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा अपनाई गई वर्षा जल संग्रहण पद्धति को खड़ीन कहते हैं। जैसलमेर में पंद्रहवीं सदी में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा अपनाई गई वर्षा की जल संग्रहण पद्धति को खड़ीन कहते हैं। फिर इसके बाद आता है हम्मादा। हम्मादा क्या होता है? पथरीला जो मरुस्थल होता है उसे हम्मादा कहते हैं। पथरीले मरुस्थल को हम्मादा कहते हैं। और विस्तार कहां पर है इस हम्मादा पथरीले मरुस्थल का? जैसलमेर के लोद्रवा और रामगढ़ में इस हम्मादा पथरीले मरुस्थल का विस्तार है।
फिर आता है रेग। मिश्रित मरुस्थल को रेग कहा जाता है। मिश्रित का मतलब जहां पर पत्थर भी हो रेत भी हो, तो रेग क्या कहलाता है? मिश्रित मरुस्थल को रेग कहा जाता है। जबकि पथरीला मरुस्थल क्या कहलाता है? हम्मादा कहलाता है। अब इसके बाद आता है नाचना। नाचना किस लिए प्रसिद्ध है? ये जैसलमेर का एक गांव है नाचना, जो कि मरुस्थल के प्रसार के लिए जाना जाता है। मरुस्थल के प्रसार के लिए जाना जाता है और नाचना गांव का ऊंट भी प्रसिद्ध है। मरुस्थल के प्रसार को रेगिस्तान का मार्च पास्ट कहते हैं। मरुस्थल धीरे धीरे बढ़ रहा है या उसका प्रसार हो रहा है तो उसे क्या कहेंगे? रेगिस्तान का मार्च पास्ट कहेंगे। और जैसलमेर का नाचना गांव मरुस्थल के प्रसार के लिए जाना जाता है। फिर आएगा थली। थली क्षेत्र चूरू से बीकानेर तक की जो मरुस्थलीय पट्टी है वो थली कहलाती है। चूरू से बीकानेर में जो मरुस्थल का विस्तार है, मरुस्थलीय पट्टी है, वो क्या कहलाएगी? थली कहलाती है। याद याद रखिएगा आप, चूरू से बीकानेर तक मरुस्थलीय पट्टी थली कहलाती है। फिर आएगा वल्लभ या माड क्षेत्र। जैसलमेर और बाड़मेर के आसपास का क्षेत्र वल्लभ या माड क्षेत्र कहलाता है। फिर आएगा नेबका क्या होते हैं? झाड़ियों के पीछे बनने वाले रेत के टीले नेबका कहलाते हैं। झाड़ियों के पीछे बनने वाले रेत के टीले क्या कहलाते हैं? नेबका कहलाते हैं। फिर इसके बाद आएगा लाठी सीरीज क्षेत्र क्या है? या क्वेश्चन आता हुआ रहता है, लाठी सीरीज क्षेत्र क्या है? ये एक भूगर्भीय जलपट्टी है लाठी सीरीज क्षेत्र, जिसका विस्तार कहां पर है? मोहनगढ़ जैसलमेर से पोकरण जैसलमेर तक इस लाठी सीरीज क्षेत्र का विस्तार और एक भूगर्भीय जलपट्टी है। फिर आएगा मरु त्रिकोण। मरु त्रिकोण कहां पर है? जहां पर मरुस्थल का विस्तार है बीकानेर, जैसलमेर और जोधपुर, ये मरु त्रिकोण कहलाते हैं। जबकि सौर त्रिकोण बाड़मेर, जैसलमेर और जोधपुर। इसके बाद आता है भारत की कुल व्यर्थ भूमि का कितने प्रतिशत भाग Rajasthan में स्थित है? तो भारत की कुल व्यर्थ भूमि का 20% भाग Rajasthan में स्थित है। और Rajasthan में सर्वाधिक व्यर्थ भूमि कहां पर है? जैसलमेर में है। जबकि अनुपात या प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक व्यर्थ भूमि राजसमंद में है। सर्वाधिक व्यर्थ भूमि तो Rajasthan में है जैसलमेर में, लेकिन अगर अनुपात की दृष्टि से या प्रतिशत की दृष्टि से देखा जाए तो सर्वाधिक व्यर्थ भूमि है राजसमंद में।
इसके बाद अपन पढ़ेंगे दूसरा भाग अरावली पर्वतमाला। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।